बच्चे हों या बड़े हों, सभी को नूडल्स बहुत ज़्यादा पसंद होते हैं और अगर वो बने हों बिल्कुल restaurantstyle तो क्या बात है। तो फ्रेंड्स, आज मैं बना रही हूँ बहुत ही मज़ेदार chow mein जो कि हम चिकन और वेजिटेबल के साथ बनाएंगे और बिल्कुल हम restaurantstyle बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को आपने एंड तक ज़रूर देखना है ताकि आपको जो छोटे-छोटे टिप्स हैं वो पता चलें और आपके जो नूडल्स हैं, आपके जो chow mein हैं वो बिल्कुल ऐसे बने जैसे कि आप बाहर रेस्टोरेंट से खाते हैं। तो welcome to my youTube channel flavorofspices। तो फ्रेंड्स, जो आज हम chow mein बना रहे हैं उसके अंदर आप ये देखें कि सारे जो वेजिटेबल्स हैं वो ओवर कुक नहीं है, किसी भी वेजिटेबल का कलर ख़राब नहीं है। और ये देखें जो मैंने chow mein बनाए हैं उसके जो नूडल्स हैं वो आपस में बिल्कुल नहीं चिपके हुए। अक्सर ये होता है कि जब हम घर में नूडल्स बनाते हैं या chow mein बनाएं तो हमारे जो, अ, नूडल्स होते हैं वो आपस में चिपक जाते हैं, जो कि जो हमारा chow mein जो है वो ख़राब हो जाता है और बिल्कुल restaurantstyle नहीं बनते। तो जैसे हम बाहर से खाते हैं उसको हमने किस तरह से बनाना है, तो ये देखने के लिए आप मेरी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखते रहिएगा और बीच में स्किप ना कीजिएगा ताकि आपके नूडल्स भी जो हैं वो बल-, बिल्कुल restaurantstyle बने। ये देखें हमारी किसी भी वेजिटेबल का कलर बिल्कुल ख़राब नहीं हुआ है और सारी बिल्कुल फ्रेश हैं। देखिए इसके अंदर शिमला मिर्च का कलर, अ, गाजर का कलर और हरा प्याज है इसके अंदर, तो वो सब जो है, अ, बिल्कुल, अ, डिफरेंट कलर्स के साथ हमें बिल्कुल नज़र आ रहा है। तो आपका chow mein भी जो है वो ऐसे ही बनना चाहिए। तो फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट होने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने तकरीबन 200 ग्राम्स जो है वो चिकन लिया है, जिसके मैंने छोटे-छोटे पीसेस कर लिए हैं। और यहाँ पे मैं इसके अंदर जो है, अ, 1 टीस्पून जो है वो ब्लैक पेपर ऐड कर रही हूँ। साथ ही यहाँ पे मैं 1 टीस्पून, अ, चिली फ्लेक्स के ऐड कर रही हूँ, कुटी हुई जो मिर्चें होती हैं लाल। और साथ ही यहाँ पे मैंने 1 टीस्पून नमक का ऐड किया है। और साथ मैंने यहाँ पे 1 टेबलस्पून चिली सॉस ऐड किया है। और साथ ही मैं यहाँ पे 1 टेबलस्पून सोया सॉस ऐड कर रही हूँ। और यहाँ पे 1 टेबलस्पून मैंने विनेगर, वाइट विनेगर ऐड किया है। और 1 टेबलस्पून मैंने यहाँ पे कॉर्नफ्लोर का ऐड किया है। अब उसे हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और इसको तकरीबन हम 15 मिनट के लिए मैरिनेट होने के लिए रख देंगे। तो फ्रेंड्स, जैसे ही मैरिनेट हो जाए तो मैं आपको इसका आगे का स्टेप बताती हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने एक और बाउल लिया है और उसमें मैंने 2 टेबलस्पून सोया सॉस के ऐड किए हैं। और साथ ही यहाँ पे मैंने 1 टेबलस्पून, अ, सिरके का ऐड किया है, जो वाइट विनेगर होता है उसको ऐड किया है। और साथ ही यहाँ पे मैंने 1 टेबलस्पून चिली फ्लेक्स का ऐड किया है।
और वन टीस्पून जो मैंने ब्लैक पेपर ऐड की है और तकरीबन टू टेबलस्पून हनी के ऐड किए हैं। अगर आपके पास शहद अवेलेबल नहीं है तो आप चीनी भी ऐड कर सकते हैं। और उसके बाद मैंने यहाँ पे वन टीस्पून नमक का ऐड किया है। उसके बाद इसको अच्छे तरीके से मैं मिक्स कर रही हूँ और ये हमारी जो चाउमीन की सॉस जो है वो रेडी हो गई है। ये देखिए, इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। और यहाँ पे मैंने जो नूडल्स हैं उनको अच्छे से बॉईल कर लिया है नमक और ऑयल के साथ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने जो है हरा प्याज लिया है जिसका वाइट पार्ट है वो टू टेबल स्पून लिया है और अदरक मैंने लिया है जूलियन कटिंग में टू टेबल स्पून और वन टेबल स्पून चॉप्ड गार्लिक और साथ मैंने यहाँ पे मिक्स वेजिटेबल ली है जिसमें गाजर, बंद गोभी और शिमला मिर्च और ग्रीन पार्ट है हरे प्याज का, ये हाफ़ हाफ कप लिया है और ग्रीन अनियन का मैंने थ्री टेबल स्पून लिया है जिन्हें जूलियन कटिंग की है। और साथ अब मैंने यहाँ पे एक पैन लिया है, उसमें फोर टेबल स्पून हमने ऑयल ऐड करना है और इसको हमने अच्छे तरीके से पैन को गर्म करना है। जैसे ही अच्छे तरीके से गर्म हो उसके बाद हमने चिकन डालना है, उससे पहले नहीं डालना। अच्छे से आपका पैन जो है वो गर्म होना चाहिए। और उसके बाद हमने इसके अंदर जो चिकन ऐड किया है इसको हमने अच्छे से मिक्स करना है और जैसे ही इसका कलर चेंज होगा तो हम नेक्स्ट स्टेप करेंगे। तो ये देखें, इसका जो कलर है वो अच्छे से चेंज हो गया है, ब्राउन हो गया है। तो अब हम इसके अंदर जो है अपनी बाकी के इंग्रेडिएंट्स को ऐड करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने चॉप्ड गार्लिक का ऐड किया है और साथ ही मैंने यहाँ पे जिंजर को ऐड किया है। इसको हमने अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है ताकि जिंजर का और गार्लिक का जो फ्लेवर है वो अच्छा सा चिकन के अंदर आ जाए। उसके बाद मैंने यहाँ पे सारी जो वेजिटेबल्स हैं वो इसके अंदर ऐड कर दी हैं, सिवाय हरे प्याज के। हरा प्याज जो है आपने अभी ऐड नहीं करना। बाकी बंद गोभी, गाजर और शिमला मिर्च को हमने पहले ऐड कर दिया है। और इसके बाद हमने इसको ओवर कुक नहीं करना, हल्का सा बस ये थोड़ी सी नरम हो जाए तो उसके बाद हमने जो है इसके अंदर नूडल्स को ऐड करना है। ये देखें इसका इतना खूबसूरत सा जो कलर है वो भी आ गया है और ये हल्की सी जो है ऑयल के अंदर जो है वो सौटे भी हो चुकी हैं। तो अब हम इसके अंदर अपने नूडल्स को ऐड करेंगे। ये देखें, ये हमने सारे नूडल्स ऐड कर दिए हैं और ये सारा प्रोसीजर आपने जल्दी जल्दी करना है। इसको आपने कोई बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है। पैन आपका अच्छा सा जो है वो गर्म होना चाहिए और आपने जल्दी जल्दी इसको जो है वो मिक्स करना है।
ये देखें, ये इसको अच्छे तरीके से हमने मिक्स करना है। अब हमने जो सॉस रेडी करके रखी है वो सॉस हमने इसके ऊपर से डाल देनी है। सॉस को पहले से रेडी करने का मतलब यही था कि हमें जो है वो ज़्यादा टाइम ना लगे और हमारे जो chow mein है वो ओवर कुक ना हो, तो इसीलिए हमने पहले ही सॉस बना के एक साथ रख ली थी और अब हम इसको एक साथ ही डाल देंगे ताकि हमारे जो chow mein है वो जल्दी से रेडी हो जाएं और सारा जो मिक्सचर है जो सॉसेस का है वो अच्छा सा इवनली जो है chow mein में मिक्स हो सके। तो ये देखें, यहाँ पे हम अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। और फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आप चेक कर लें, अगर आपका नमक कम है तो आप नमक को एडजस्ट कर सकते हैं। सोया सॉस अगर आपको कम लगे या चिली सॉस आपको कम लगे तो जो मिर्चें भी हैं वो भी अपने अकॉर्डिंग आप इसके अंदर डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने अब जो हरा प्याज था उसका वाइट पार्ट और ग्रीन पार्ट दोनों को ऐड कर देना है। ये देखें, ये ग्रीन पार्ट भी मैंने जूलियन कटिंग में किया था, तो ये देखें ये भी हम इसके अंदर ऐड कर देंगे और अब इसको हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्रेंड्स आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और मेरी वीडियो को जो है लाइक भी करें, शेयर भी करें अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर्स के साथ। तो फ्रेंड्स, ये देखें हमारे जो नूडल्स हैं वो बहुत ही ज़बरदस्त कलर के और जो है वेजिटेबल्स भी देखें इसके अंदर जो है हर कलर की नज़र आ रही है और कोई भी जो वेजिटेबल है वो ओवर कुक नहीं हुई है। ये देखें हमारे चाउमीन रेडी हैं। तो फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो तक के लिए मुझे दे इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।